जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन के सिक्स में। बिहार में अगर नौकरी पानी है तो बिहार की नौकरी के लिए पहले लड़ना पड़ता है और फिर छीनना पड़ता है सरकार से। तो लड़ाई शुरू हो चुकी है और ये लड़ाई देखिए अब जो है पुरुष और महिलाओं के बीच की है। महिलाओं को यहाँ पर पैंतीस प्रतिशत आरक्षण के बदले में सत्तर प्रतिशत आरक्षण मिल रहा है। मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाया है, जाके उस वीडियो को जरूर देखिए। जस्ट इससे पहले ये वीडियो अपडेट किया गया है, लेकिन ये वीडियो एक अच्छी खबर को लेकर है, जहां पर BPSC TRE थ्री को लेकर शिक्षक भर्ती का इस तीसरे चरण का सोशल साइंस का क्लास सिक्स टू एट का final answer key जारी कर दिया गया है। तो अब आपको बता दें कि जिन छात्रों ने इसका इंतजार किया था, इसके आंसर की का वेट किया था, उन सभी छात्रों को कहना चाहूंगा कि जाकर अपना आंसर की अब मिलाइए। और आठ ऐसे प्रश्नों के साथ यहाँ पर रिमार्क किया गया है जो बताया गया है कि वो क्वेश्चन क्यों गलत नहीं है, जिसपे कि आप लोगों ने ऑब्जेक्शन किए होंगे। और अब आप लोगों का कितना मार्क्स आ रहा है ये आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी जरूर बताइएगा। जैसा कि बाईस सितंबर का ये डेट अनाउंसमेंट था कि छह से आठ का आंसर की आ जाएगा, उसी तरह आपको बता दें कि कक्षा नौ से दस का और ग्यारह से बारह का भी final answer key चौबीस से पच्चीस या छब्बीस सितंबर तक आपको जारी कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ आपको एक चीज और क्लियर कर दे कि जो इसके रिजल्ट का छात्र इंतजार कर रहे हैं वो तीस सितंबर तक इंतजार कर ले, नहीं आया तो कोई बात नहीं, ये पांच अक्टूबर के आसपास या दस अक्टूबर के आसपास भी आ सकती है। लेकिन खबरें ये भी है कि चूंकि न्यूज एटीन के जो संवाददाता हैं रजनीश सर, इन्होंने अपडेट भी किया है कि दुर्गा पूजा के बाद आप लोग का रिजल्ट आ सकता है। तो संभावनाएं दुर्गा पूजा के बाद का है, लेकिन आप लोगों को थोड़ा सा आश्वासन रखना पड़ेगा क्योंकि रिजल्ट हो सकता है कि दुर्गा पूजा में ही दे दिया जाए, यानी कि इस बार आपका दुर्गा पूजा अच्छा मने इसलिए आपका रिजल्ट भी यहाँ पर दे दिया जाएगा और नियुक्ति पत्र फिर से बांटा जाएगा आपका गांधी मैदान में ही, जो कि माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा दिया जाएगा। अब दूसरी चीज यहाँ पर यह है कि छात्र जो भी नियुक्ति पत्र लेंगे, क्या उनको ये हंड्रेड परसेंट यहाँ पे जो है उनको चांसेस है कि वो उनका नौकरी बना रहेगा? नहीं, कि अभी भी नहीं है, क्योंकि मामला अभी भी ऐसे अन्य राज्यों का है जो लोग फेक डॉक्यूमेंट्स बनाकर BPSC TRE थ्री में भी बैठे हैं। और मैं आज फिर इस वीडियो के माध्यम से ये सूचना आपको दे रहा हूं, सरकार तक ये सूचना पहुंचाने का आपका कार्य है। सरकार इस पे छानबीन करे और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रिजल्ट के पहले ले ले, तो जो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। यहाँ पे छात्रों का जो रिजल्ट है वो उन्हीं के हाथ में जाएगा जो कि जेन्युइन स्टूडेंट है। अब फेक डॉक्यूमेंट वाले छात्र यहाँ से सीधे तौर पे बाहर हो जाएंगे, तो जो सीट पे उनका सिलेक्शन होना था उस सीट पे जेन्युइन स्टूडेंट का, यानी कि जो छात्र वाकई में हकदार हैं उनका सिलेक्शन हो पाएगा। तो इसलिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की मांग को रखिए आप लोग भी, छात्र जो है अपनी बातों को सरकार के सामने रखिए, ट्वीट कीजिए, नीतीश कुमार को टैग कीजिए जो कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी है, उनको टैग कीजिए उस Twitter में कि प्लीज BPSC TRE का जो रिजल्ट है उससे पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया जाए। ये बहुत बड़ा देखिए हाथ से मुद्दा आपका निकल जाएगा ना, जब आपका final answer key दे दिया जाएगा और फाइनल रिजल्ट दे दिया जाएगा और फाइनल जब आप लोगों का नियुक्ति हो जाएगा तो फिर आप लोग फिर पछताएंगे कि सरकार ने हमारे साथ धोखा किया। क्योंकि सरकार आपको नौकरी देना चाहती है, लेकिन कुछ ऐसे असामाजिक तत्व हैं जो कि इसमें फेक डॉक्यूमेंट्स लगा लगाकर अपने सिलेक्शन को वहां पे पुष्टि कर देते हैं कि बाद में कहीं ना कहीं जाके आगे हमारा जो है बचे रहेंगे और सिलेक्शन बना रहेगा। लेकिन याद दिलाते हैं उन, उन लोगों को भी कि आप लोग का सिलेक्शन डिस्क्वालिफिकेशन में बदल रहा है। ये जांच की प्रक्रिया आप ये मत सोचिए कि सिर्फ दो साल चलने वाला है, ये साल दर साल आपकी जांच होगी। आप कहीं भी अगर किसी भी तरह का गलती में पाए जाते हैं तो आपसे वेतन का रिकवरी तो किया ही जाएगा, आपके ऊपर एफ I R भी किया जाएगा और आपको हमेशा के लिए बीपीएससी या शिक्षा विभाग बैन कर सकती है यहाँ पर। तो आप लोगों को मैं सचेत करने भी चाहता हूं इस वीडियो के माध्यम से कि ऐसे लोग फेक डॉक्यूमेंट्स लगाकर एंट्री बिल्कुल मत करें, और खासकर वैसे छात्र जिनका सीटीट में जो अन्य राज्य से हैं साठ परसेंट नहीं है यानी नब्बे मार्क्स नहीं है, वो भी प्लीज डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ना जाए आप लोग। खैर ये तो बातें आगे और भी मैं बताऊंगा कि कैसे उन लोगों को और जांच की प्रक्रिया में रखा जा रहा है। कुछ ऐसे न्यूज अपडेट आ रहे हैं जिसमें ये चीजें बताई जा रही हैं कि वैसे लोगों को पकड़ने के लिए भी सरकार जो है शिक्षा विभाग और बीपीएससी के जो है साथ मिलकर यहाँ पर आ, यहाँ पर कुछ सिस्टम को इंट्रोड्यूस करने जा रहा है, जिससे कि फेक डॉक्यूमेंट्स वाले रिजल्ट के दौरान खुद ब खुद वो पीछे हट जाएंगे। लेकिन इसमें तो नुकसान अगर देखा जाए तो जेन्युइन स्टूडेंट का ही होगा लास्टली अगर देखा जाए तो, क्योंकि वो छात्र का सिलेक्शन हो सकता था जिनकी जगह पे वो फेक डॉक्यूमेंट्स वाले छात्र आ रहे थे। तो खैर ये बात की बातें हैं, लेकिन इस पे आप लोग भी आवाज उठाइए। हम आवाज लगातार उठा रहे हैं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो है रिजल्ट के पहले करवा लेना चाहिए सरकार को और इसके ऊपर विचार भी करना चाहिए सरकार को और शिक्षा विभाग को। वन कैंडिडेट वन रिजल्ट एक बहुत ही अच्छा अगर कहें तो यहाँ पर उनके सामने चीजों को रखा गया है कि एक छात्र का कहीं ना कहीं अगर उनके उच्च वर्ग में यानी कि जैसे कि नाइन टू टेन या इलेवन ट्वेल्थ में सिलेक्शन होता है तो वो उनका अगर सिलेक्शन वन टू फाइव या सिक्स टू एट में हो रखा है तो उन क्लास को तो छोड़ेंगे ही, वो सीट खाली रह जाएगी। तो उन सीटों की जगह पर वन कैंडिडेट वन रिजल्ट वाला सिस्टम अगर लेकर आया जाता है तो छात्रों का यहाँ पर बेनिफिट हो सकता है, ज्यादा से ज्यादा छात्र सेलेक्ट होकर सेलेक्ट होकर यहाँ पर जो उनकी नौकरी लग सकती है। और ये सतासी हजार सीट पूरी तरह भरी जा सकती है अभी भी। कि छात्रों की संख्या यहाँ पर पांच लाख के आसपास है जो कि एग्जाम देने बैठे हैं। सतासी हजार क्रीम छांट के जो निकालना है सरकार को यहाँ से, वो क्रीम जेन्युइन स्टूडेंट हो, यही हम भी चाहते हैं। चलिए इस वीडियो के माध्यम से तो आपको एक सूचना देने आए हैं कि देखिए बीपीएससी की वेबसाइट पे आप आ जाइए और यहाँ पर ये देखिएगा तो इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन भी दे दिया गया है और नोटिफिकेशन हमने यहाँ पे डाउनलोड भी किया है। इसमें यही बातें लिखी गई है कि आज आप लोग का बाईस सितंबर है और ये रिजल्ट हम यहाँ सॉरी आंसर की जो है वो प्रस्तुत कर रहे हैं सिक्स टू एट का सोशल साइंस का, जिसका औपबंधिक उत्तर के लिए आप लोगों ने आपत्ति किया था। तो इस नोटिफिकेशन का जो आंसर की दिया गया है, यहाँ पर आंसर की है, आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं final answer key. तो यहाँ पे जब आइएगा तो ये आंसर की मिला लीजिएगा। यहाँ पे देखिए चार सेट है, आई, जे, के और एल। अब इन चार सेट का जो आंसर की का रिमार्क दिया गया है और फाइनल आंसर उसको बताया गया है, इस पे आप लोग थोड़ा सा नोटिस कर लीजिएगा। और ये रीजन दिया गया है इस कारण से हमने जो आयोग ने, ये जो शिक्षा विभाग के विशेषज्ञ हैं, इन्होंने जो बीपीएससी के शिक्षा जो की विशेषज्ञ हैं, इन्होंने इस उत्तर को सही माना है। और ये आठ प्रश्नों पे जो है आप लोगों ने आपत्ति किया था और ये आठ प्रश्नों का जवाब यहाँ पर है और इसलिए ये उत्तर सही है। और आप लोग मिलाइए अब कितने उत्तर आप लोग के सही हुए हैं, कितने आंसर आप लोग के अब सही हो रहे हैं और कितना नंबर अब आ रहा है सोशल साइंस में। कट ऑफ के देखिए मैं आपको फिर से बोल दूं कि बहुत सारे वीडियो बनने वाले हैं, फिर से बहुत सारे टीचर यहाँ पर बनाने वाले हैं और वो पूछेंगे आपसे कि कितने स्कोर हुए हैं आपके, और आप ही का स्कोर पूछकर आप ही का कट ऑफ बताएंगे। तो भाई थोड़ा सा मेंटली आप लोग भी डिस्टर्ब मत होइए, मैं कहूंगा इंतजार कर लीजिए, बहुत जल्द आप लोग का यहाँ पर रिजल्ट भी दिया जाएगा। और सिक्स टू एट में कितना स्कोर कर रहे हैं आप लोग कमेंट कीजिए, बताइए कितना आ रहा है और कैटेगरी के साथ बताइए। खुद ब खुद आप लोग ही अपने कमेंट को देखेंगे तो ज्यादा से ज्यादा छात्र यहाँ पे अगर आंसर करेंगे यहाँ पे तो देख पाएंगे कि यहाँ पे आप लोग का स्कोर लगभग लगभग कितना जाना चाहिए, कितना वेरी करना चाहिए। यही होगा आप लोग का आंसर का कट ऑफ, इसका जो BPSC six to eight का जो सोशल साइंस का है या फिर किसी भी क्लास का है, तो आप लोग चेक कर सकते हैं खुद से। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन लड़ाई शुरू हो चुकी है पुरुष और महिलाओं को लेकर, आरक्षण को लेकर, जहां पर बेनिफिट हो रहा है, मामला कोर्ट में जाने वाला है। इससे पहले सरकार शायद सुन ले इन सभी चीजों को और इसके ऊपर जो है विचार भी कर ले। जय हिंद, फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।